नमस्कार। कल शाम के पाँच बजे से आज शाम के पाँच बजे तक, यानी कि 24 घंटे में, गुजरात के अंदर कुल कोविड 2019 के 441 जितने केस पॉजिटिव आए हैं। आज सबसे पहले ये बात कहेंगे कि अहमदाबाद में वहाँ के जो म्यूनिसिपल कमिश्नर हैं श्री विजय नेहरा, वो जो संक्रमित पॉजिटिव कोविड के केस हैं उनके कांटेक्ट में आए हैं, उसकी वजह से उन्हें चौदह दिन क्वारंटीन पर जाना पड़ा है और उनकी गैरहाजिरी में वहाँ श्री मुकेश कुमार को ये पूरा एएमसी का चार्ज, म्यूनिसिपल कमिश्नर का चार्ज दिया गया है। चार्ज उन्होंने संभाल लिया है और वहाँ के ऑफिसर्स के साथ मीटिंग भी उन्होंने कर ली है। इसी तरह से अधिक मुख्य सचिव श्री डॉक्टर राजीव कुमार गुप्ता को पूरे एएमसी में जो वहाँ की गंभीर परिस्थिति है कोविड 2019 को देखते हुए उसके सक्सेसफुल उसमें उसको हैंडल करने के लिए उनको ओवरऑल जवाबदारी दी गई है। और आ, साथ में मुख्य सचिव श्री अनिल मुकीम जी और उसी तरह से श्री कैलाशनाथन साहब, उन दोनों ने आज एएमसी के अधिकारियों के साथ मीटिंग और रिव्यू की भी कार्यवाही शुरू की है। और इसी तरह से आरोग्य विभाग में भी कोविड 2019 के मसले को लेके इसका ओवरऑल संकलन और सुपरविजन का काम श्री पंकज कुमार साहब, जो अधिक मुख्य सचिव श्री महसूल विभाग हैं, उनको दिया गया है, जो अभी तक कोविड हॉस्पिटल और अहमदाबाद का देखरेख कर ही रहे थे। और इस तरह से आज अगर देखा जाए तो पूरे देश में सबसे ज़्यादा केसेस कोविड के भी आए हैं और इसी तरह से गुजरात में भी आज चार सौ इकतालीस जितने पॉजिटिव केसेस आए हैं। आज कुल एक सौ छियासी जितने लोग डिस्चार्ज हुए हैं और जो क्योर यानी कि जो लोग डिस्चार्ज होके अच्छे होके वापस घर गए हैं, इसकी डेटा आज देखें तो 22.11 प्रतिशत लोग ऐसे हैं कि जो बिल्कुल अच्छे होके वापस घर गए हैं। 10 दिन के पहले अगर इस परिस्थिति को हम लोग देखें तो 9.48 प्रतिशत लोग क्योर हुए थे। तो इन दोनों की अगर हम तुलना करें तो 10 दिन में एक सौ तैंतीस टका प्रतिशत, एक सौ तैंतीस प्रतिशत इसमें एक ग्रोथ हुआ है, जो क्योर रेट है, रिकवरी रेट है। इसका मतलब है कि हमारे यहाँ बिल्कुल अब उत्तरोत्तर जितने लोग रिकवर होके अच्छे होके वापस घर जा रहे हैं, इनकी संख्या बढ़ रही है। और अगर पूरी संख्या आज के दिन पर देखा जाए तो अभी तक पॉजिटिव केसेस तो हैं, पर उसके सामने तेरह सौ इक्यासी जितने लोग बिल्कुल ठीक हो गए हैं और डिस्चार्ज हो गए हैं, ये अंक है। इस तरह से जो गत 24 घंटे में आज शाम के पाँच बजे तक चार हज़ार नौ सौ चौरासी जितने टेस्ट्स किए गए हैं और उसमें पॉजिटिव जो आज आए हैं उसका आंक अभी बताया गया चार सौ इकतालीस। अगर हम आयुष की जो हमारे प्रभाग की कामगिरी की बात करें कि जिससे खास हमारी रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ती है, तो इसमें जो उकाला है वो जितने लोगों को अमृत पेय भी इसे कहते हैं, एक करोड़ छप्पन लाख जितने लोगों को ये अमृत पेय, पेय जो है या उकाड़ा इसे दिया गया है, इतने लोगों ने इसका सेवन किया है। और आयुष की एक दवाई, आयुर्वेद की दवाई समशम बट्टी होती है, उससे रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ती है, वो भी सात लाख अट्ठानवे जितने अट्ठानवे हज़ार, सात लाख अट्ठानवे हज़ार जितने लोगों ने समशम वट्टी का भी डोज लिया है। और इसी तरह से होम्योपैथी की दवाई है आर्सेनिकम एल्बम पोटेंसी थर्टी, ये भी छन्नू लाख अड़सठ हज़ार जितने लोगों ने इसकी भी डोज ली है, जिससे कि उनकी रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ सके और वो कोविड ट्वेंटी नाइन्टीन के साथ लड़ सके। इस तरह से आज की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है और सबसे अनुरोध करेंगे कि जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का एक आह्वान है, उनका अनुरोध है, आदेश है हम सबके लिए कि अपने मोबाइल में जो आरोग्य सेतु ऐप है उसे बिल्कुल हम सब डाउनलोड करें, हम इंश्योर करें कि हम सबके मोबाइल में ये हो। इससे एक बहुत ही पावरफुल टूल है, हम अपने चारों ओर एक इसका कोविड ट्वेंटी नाइन्टीन के को सामना करने के लिए, उसके सामना करने के लिए एक सुरक्षा कवच बांध सकते हैं और हम सब पूरी आबादी अगर इसे डाउनलोड करें तो हरगिज़ हम इस लड़ाई में जीत सकते हैं। फिर से सबसे अनुरोध करेंगे कि पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन बिल्कुल हमें अपनी सावधानी से अपनी एक रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ाने के लिए और पूरा इसमें हमें सजाग रहना है। We have to take care of our self. सबसे अनुरोध है कि खास जो बड़ी उम्र के लोग हैं और जो अन्य गंभीर बीमारियों से जो पहले से ही जिनको और ऐसी कोई परिस्थिति हो, उन सबको खास अपना ख्याल रखना चाहिए और उनके भी जो घर के बाकी सभ्य हैं खास उनका ख्याल रखें कि वो संक्रमित न हो। नमस्कार।